जब हम परमात्मा के जगत पर सच्छा विश्वास करते हैं और उसे जानने की जिग्यासा रखते हैं और वहां तक पहुँचने के लिए प्रयास करें तो हमें बहुत सी विद्याई बहुत जल्दी और अपने आप आ जाती हैं। जरूर करें और ऐसी ही रोचक विडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। देवी देवता, गुरु संत महात्माओं और भली आत्माओं की शक्तियां उस व्यक्ति के साथ हो जाती हैं और उसकी मदद करने लग जाती हैं। ये सब शक्तियां हमें गहरे ध्यान, नींद या आराम की अवस्था में या कोई साधारन सा काम करते हुए भी मिल जाती हैं। ग्यान से हमारी तीसरी आंख खुल जाती हैं। तीसरी आंख खुलने से हमें बहुत सी चमतकारी शक्तियां मिलती हैं, जिनमें से कुछ इस तरह से हैं। सबसे पहली है अद्बुत वानी और ग्यान प्राप्त होना जब अचानक अद्बुत वानी और विशेश ग्यान किसी को मिलता है तो वो खुद भी हैरान हो जाता है कि वो ये सब कैसे जान पाया है और ये सब अचानक कैसे हो गया ऐसा लगता है जैसे वो बोल भी रहा है और अपने आपको बोलते हुए देख भी रहा है और अपने ग्यान को देख कर हैरान भी हो रहा है ऐसा व्यक्ति बिना किसी तयारी के किसी भी विश्य पर बोल या लिख पाता है और दूसरों को बड़ी आसानी से समझा भी पाता है दूसरी शक्ती है पूर्वाभास की शक्ती प्राप्त होना ऐसी शक्ति जब किसी को मिलती है तो उसे भविश्य में होने वाली बहुत सी घटनाओं का पूर्वाभास या पूर्वाग्यान होने लगता है परन्तु वो उन सब घटनाओं को बदल या ताल नहीं सकता वो ये भी नहीं जान सकता कि उसे कौन सी चीज का पूर्वाभास होने वाला है किसी अच्छी या बुरी घटना का पहले से ही पता लग जाता है कई बार ये यूनिवर्स भी हमें बहुत कुछ बताने के लिए संकेत देता है इसके अलावा जो शक्ती हमें मिलती है वो है भविश्य में होने वाली घटनाओं का पूर्विज्यान होने लगता है पूर्विज्यान भी पूर्वाभास जैसा ही होता है इसमें व्यक्ती को भविश्य में होने वाली घटनाई या तो सपने में दिखाई देती है या गेहरे ध्यान में या व्यक्ति जब आँखें बंद करके पूरे आराम में हो या हलकी निद्रा की स्थिती में हो. इस तरह के सपने बहुत ज्यादा स्पष्ट दिखाई देते हैं और ऐसा लगता है जैसे सब उसके सामने वास्तविक रूप में घटित हो रहा है. ये सपन की विद्या भी पा लेते हैं, मतलब किसी का हाथ देख कर उसका भविश्य बता सकते हैं. किसी व्यक्ति की जन्न तिथी या नाम के अनुसार आय अनको या उस व्यक्ति को बार बार दिखने वाली किसी संख्या के योग के आधार पर उस व्यक्ति के भविश्य के बारे में भी बता सकते हैं। इसके अलावा मांसिक शक्ति द्वारा दूर के किसी व्यक्ति के मन में कोई संदेश, विचार या भावना आदी को भीज भी सकते हैं और प्राप्त भी कर सकते हैं। अपने हाथों से अपने शरीर की उर्जा को दूसरे व्यक्ति के शरीर में डाल कर उसका इलाज कर पाते हैं। किसी की लिखावट देखकर उस व्यक्ती का स्वभाव, चरित्र, मन और भविश्य देख सकते हैं किसी व्यक्ती द्वारा चाई पीने की बाद चाई के कप में बची हुई चाई पत्ती द्वारा बनी आकृती देखकर उस व्यक्ती के भविश्य के बारे में बता सकते हैं रहसे या किसी गुरु के गूर्वचनों के रहसियों का पता लगा सकते हैं। प्रार्थना या मानसिक शक्ती द्वारा किसी का इलाज कर सकते हैं। सबसे महत्वपूर्ण है अंतरात्मा की आवाज का सुनाई देना। अंतरात्मा की आवाज हम सब के अंदर होती है परंतु आमत और पर लोगों को अपने अंदर जो आवाज सुनाई देती है वो उनके मन की ही आवाज होती है या माता-पिता और समाज के प्रभाव के कारण या व्यक्ति की खुद की आदतों के कारण वो हावाज सुनाई देती है अंतरात्मा की सच्ची और सपष्ट आवाज उन लोगों को सुनाई देती है जो लगातार सच्चे मन से और पूरे संकल्प से ध्यान करते है और जिन लोगों को ये संसार अर्थीन नजर आने लगता है जिन्हें अच्छी तरह ये महसूस होने लगता है कि चाहे हम इस संसार में कुछ भी पाले एक दिन मृत्यू सब कुछ छीन ही लेगी जिनकी सांसारे के च्छाय लगबग समाप्थ हो गई है या जो उनके पास है वो उनसे संतुष्ट रहते हैं जो लोग परमात्मा और आत्मा के अस्तित्व पर विश्वास करते हैं जब किसी व्यक्ति को अपनी अंतरात्मा की आवाज सुनाई देने लग जाती है तो समझो उसे सच्छा गुरु मिल गया है अब उसे किसी और व्यक्ति से मार्बशन पाने की जरूरत नही है उसकी अंतरात्मा की आवाज हर पल उसका मार्बशन करेगी हम इसे अपने मार्बशक देवदू भी कह सकते हैं इन विद्याओं और शक्तियों को जानने के बाद अपने अंदर एहंकार को ना आने दे और नहीं लोगों से प्रशंसा पाने के लिए अपने ध्यान से भटके, अपनी ध्यान को हमेशा जारी रखें। ये विद्याओं या शक्तियां इस बात का प्रमान या सबूत है कि परम आत्मा और आत्मा का जगत सत्य है जिनको ये प्रमान मिल जाए वो अपने ध्यान को और तेज कर दे पूरी विदियो देखने के लिए धन्यवाद